Good morning students class eight आज आपका चैप्टर है इसके notes chapter eight class eighth chapter number thirteen है आपका साउंड देखिए पहले पढ़ते हैं व्हाट इज़ साउंड साउंड क्या होती है? Vibration that travels through the air और अनदर मीडियम मीडियम मतलब होता है, देखिए किसी भी चीज़ को अगर हम रोड पे चल रहे हैं तो हमें कोई ना कोई मीडियम चाहिए। मीडियम क्या होता है हमारा? रोड होती है। एंड एयर को भी कुछ ना कुछ मीडियम चाहिए होता है तो एयर का मीडियम साउंड को मीडियम चाहिए तो साउंड के लिए क्या मीडियम है? एयर है। ठीक है तो vibration that travels through air और अनदर ई मीडियम कोई भी वाइब्रेशन जो ट्रैवल करती है एक जगह से दूसरी जगह जाती है एयर होना चाहिए मीडियम या फिर क्या होता है मीडियम दूसरा होता है, उसके अलावा और, और कोई भी मीडियम हो जिससे आवाज़ one place to another place चले जाए। एंड कैन बी हियर्ड और उसे सुनाई आनी चाहिए। They reach a persons और एनिमल्स ईयर पर्सन मतलब साउंड को या तो हम सुन सकते हैं ह्यूमन बीइंग और पर्सन जिसे कहा गया एंड एनिमल्स मतलब वो भी लिविंग बींग्स हो गए। That is called the sound यानी कि एक साउंड एक ऐसी चीज़ है जो एक वाइब्रेशन है। Sound is a type of vibration which move from one place to another through any medium that is called sound next आता है म्यूजिकल साउंड म्यूजिकल आपको पता ही है म्यूजिकल माने होता है म्यूजिक माने डांस जो डांस की साउंड क्या लगती है, हम डांस क्यों करते हैं, हमें बहुत प्रिय लगती है, हम क्या लगता है कि हम डांस करें, हमें बहुत बढ़िया लगती है। तो प्लीजेंट साउंड होती है ये। The sound which produce a pleasing effect on the ear जो प्लीजिंग इफ़ेक्ट डालती है ईयर के ऊपर, बहुत शानदार तरीके से मतलब डांस करने का हमारा मन करता है, खुश होने का तो that is called the musical sound noise देखिए नॉइज़ तो आपको पता है कि ज़्यादा नॉइज़ हो रही है क्लास में तो हल्ला हो रहा है जिसे हम कहते हैं in our words Hindi words noise the sound which produce a jarring और अनप्लीजेंट अनप्लीजेंट मतलब जो लोगों को अच्छी नहीं लगती है। That is called the noise जहाँ शोर होता है, लोगों को अच्छा नहीं लगता है, उसे चुप करा देते हैं। सबसे बड़ा एग्जांपल हमारी क्लास में कि क्लास में बच्चे शोर मचाते हैं तो अनप्लीजेंट साउंड होती है नॉइज़ कहते हैं जैसे हम। फिर क्या होता है उसे चुप करा देता करा देता है टीचर आगे तो नॉइज़ ख़त्म हो जाती है। तो नॉइज़ मतलब जो अनप्लीजेंट साउंड जो किसी के अच्छी नहीं लगती लोगों को। अब आता है हमारे types of sound students type of sounds होते हैं ऑडिबल होती है एक और एक होती है इनऑडिबल देखिए ऑडिबल कहते हैं क्या कौन सी होती है? ऑडियो आपने सामने नाम सुना होगा ऑडियो मतलब जिसमें आवाज़ आती है। तो ऑडिबल भी उससे रिलेटेड है थोड़ा। वाइब्रेशन हुज फ्रिक्वेंसी लाइज जिसकी फ्रिक्वेंसी एक वाइब्रेशन होती है वाइब्रेशन हमारे एक साउंड एक वाइब्रेशन है। ध्यान रखना स्टूडेंट्स जिसकी फ्रिक्वेंसी ट्वेंटी हर्ट्स से लेकर, ये ध्यान रखना ट्वेंटी हर्ट्स to twenty thousand hertz. बीस हर्ट्स से बीस हज़ार हर्ट्स तक, और हम कह सकते हैं बीस किलो हर्ट्स, क्योंकि one thousand equal to one thousand hertz are heard by human ear. तो ह्यूमन ईयर की कई बार क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि ह्यूमन ईयर कितने से कितने तक की साउंड सुन लेता है। ह्यूमन ईयर हमारा ट्वेंटी हर्ट्स से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्स तक की साउंड सुन सकता है ईजिली। इससे नीचे होगी तो नहीं सुन पाते हैं हम, कहते हैं क्या बोल रहा है, आवाज़ नहीं आ रही है। ऑडि इनऑडिबल आती है next, sound having frequencies above. Inaudible means जिसकी frequency twenty hertz, twenty thousand hertz से ऊपर होती है और below twenty, above twenty thousand hertz and below twenty hertz can not be heard by normal human eye. Means अगर कुछ ज़्यादा ही शोर होगा तो हम कुछ समझ में नहीं आएगा कौन क्या बोल रहा है, और ट्वेंटी हर्ट्ज से नीचे होगी तो फिर भी नहीं ह्यूमन, ह्यूमन ईयर सुन नहीं पाएगा उसे। तो जो साउंड इनऑडिबल होती है, मीन्स इनऑडिबल मतलब जो हमारे द्वारा ह्यूमन के द्वारा सुनी नहीं जाती सही तरीके से, प्रॉपरली वे में, नॉर्मल वे में, that is called the inaudible sound. Next आता है students, low frequency sound which can not be heard called infrasonic. Important है, देख लीजिए, जिस, जिस साउंड की फ्रीक्वेंसी बहुत लो होती है, जिस साउंड में बहुत ज़्यादा कम फ्रीक्वेंसी हो तो उसे क्या कहते हैं हम, इंफ्रासोनिक साउंड, इंफ्रासोनिक कहा जाता है उसे। और जिस साउंड की ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होती है, ज़्यादा हाई फ्रीक्वेंसी, जैसे बताया था कि ट्वेंटी थाउजेंड से ऊपर जिसकी फ्रीक्वेंसी है, that is called the ultrasonic. Infrasonic, ultrasonic confuse मत होना। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट्स, ये दे रखा है थोड़ा पैरा में, in human beings the vibration of the vocal cords produce sound. Human beings के अंदर, हमारे अंदर जो वोकल कॉर्ड होती है हमारी गले में, तो वो हमारा प्रोड्यूस करती है साउंड, निकालती है हमारे अंदर से। Sound travels through a medium gas. Sound कौन कौन सी मीडियम से निकल सकती है, मतलब पास कर सकती है, जहाँ हमें सुनाई पड़ जाए। गैस हो गई, जहाँ गैस होगी वहाँ से साउंड में पता लग जाएगी। लिक्विड हो गई, पानी के अंदर भी पानी बोलते हैं तो पता लग जाता है थोड़ा सा, क्योंकि उसमें फ्रीक्वेंसी ज़्यादा चाहिए होती है as compare to water. Solid के अंदर भी मीडियम में निकल सकती है। क्यों? क्योंकि हम यहाँ बोलते हैं तो अगले वाली दीवार से कोई भी सुन सकता है उसे। Can not travel in vacuum. Sound कभी भी वैक्यूम में ट्रैवल नहीं होता। वैक्यूम देखिए स्टूडेंट वो चीज़ होती है जिसके अंदर एयर प्रेजेंट नहीं है। जिस चीज़ के अंदर एयर का एब्सेंस है, that is called the vacuum.
देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो है हमारा ईयर ड्रम, ये थोड़ा बायो से रिलेटेड बात कर दी है, साइंस भी आ गई इसमें, bio sorry. The ear drum senses the vibration of sound. देखिए ईयर ड्रम जो होते हैं हमारे कान के, जो पर हम कहते हैं कि कान के ऊपर जो हम एक्चुअल में जो कान होते हैं हमारे बाहर से, जो गोल गोल सा बाहर होता है कार्टिलेज से बना हुआ, that is the ear drum. और ईयर ड्रम ये क्या वर्किंग करते हैं हमारे, ये साउंड को कलेक्ट करने का काम करते हैं। साउंड कोई बोल रहा है तो उसे कलेक्ट करके प्रॉपर तरीके से नॉर्मल वे में ह्यूमन बॉडी, जिसे ह्यूमन बीइंग सुन सकता है आराम से अपने ईयर से नॉर्मली। तो ear drum vibration of sound को कलेक्शन करने का काम करते हैं, एक जगह फेंकने का, फोकस पॉइंट पे। और फोकस पॉइंट क्या होता है हमारा, ये होल जो होता है ईयर का, वो होता है। It sends vibration to the inner ear, और ये सेंड करता है वाइब्रेशन बाहर से अंदर वाले ईयर को, जो हमारा मेन वर्किंग ईयर होता है। From there the signal goes to the brain. वहाँ से क्या होता है, सिग्नल किस पर चले जाता है, ब्रेन पर चले जाता है। That is how we hear. और जैसे जो हम सुनते हैं वो किसके द्वारा ज़्यादा सुनते हैं हम, only with the help of ear drum. Ear drum क्या करता है, साउंड को कलेक्शन करके वाइब्रेशन को साउंड की और अंदर भेज देता है फोकस पॉइंट पे, जहाँ से हमारा मेन ईयर वर्किंग, लिसनिंग करता है वहाँ से। नेक्स्ट है अनप्लीजेंट साउंड और कॉल्ड नॉइज, बताई दिया है। देखिए स्टूडेंट दोबारा आ गया है ये। देखिए एक क्वेश्चन और आता है आपका एग्जाम में, अच्छा इंपॉर्टेंट है, एक्सेसिव और अनवांटेड। एक्सेसिव मतलब बहुत ज़्यादा गलत तरीके से बोलना, चिल्लाना या शोर मचाना, लीड टू नॉइज़ पॉल्यूशन। इससे क्या होता है, हमारा नॉइज़ पॉल्यूशन होता है। जैसे फॉर एग्जांपल कहीं ट्रैफिक चल रहा है बहुत ज़्यादा, गाड़ियों की आवाज़ हो रही है, तो वहाँ सबसे ज़्यादा क्या है, नॉइज़ पॉल्यूशन है उस जगह पर। नॉइज़ पॉल्यूशन में भी हेल्थ प्रॉब्लम और ह्यूमन बीइंग कॉज, पॉज मतलब जो हमें नुकसान पहुंचाता है, क्या कर सकता है ह्यूमन बीइंग को। जब जहाँ ज़्यादा साउंड होगी आप वहाँ रुक नहीं पाओगे, और रुकोगे वहाँ फैक्ट्रीज होती हैं उसमें ज़्यादा साउंड होती है तो उनके क्या होते हैं ईयर थोड़े से वर्किंग कम करने लगते हैं उन लोगों का, जहाँ पर नॉइज़ पॉल्यूशन ज़्यादा होता है, फैक्ट्रीज या एनी रीजन और दी रोड्स जहाँ पर भी लोग रहते हैं, ऊँचा सुनने लगते हैं हम कह सकते हैं, because there is a lot of noise pollution of different things. Lack of sleep, noise pollution से क्या होता है, आवाज कम नींद आती है, फिर रात में सो नहीं पाता है, हाइपर टेंशन हो जाती है, टेंशन हो जाती है, हाई ब्लड प्रेशर जिसे हम कहते हैं इसकी फॉर्म में, anxiety and many more health disorders may be caused by the noise pollution. और कई प्रकार की बीमारियां भी नॉइज़ पॉल्यूशन से होती हैं, जहाँ ज़्यादा शोर मचता है, नॉइज़ पॉल्यूशन जहाँ ज़्यादा रहता है। A person who is Expose to a loud sound continuously, और जिस पर्सन को हम, किसी पर्सन को लाउड साउंड या हम ही सुनने लगे कंटिन्यूसली, कोई बड़ी बीट पर या डीजे पर लाउड साउंड सुनने लगे, बहुत तेज़ आवाज़ में सुनते रहें लगातार, it may be temporary और even permanent impairment of hearing, और उसका हमेशा के लिए क्या हो सकता है, सुनाई देना कम हो सकता है और इवन द उसे बिल्कुल आवाज़ नहीं आ सकती है इन फ्यूचर, उसके कान भी पर्दे भी ख़राब हो सकते हैं, जिसके कारण ये बहुत ज़्यादा टेम्परेरी भी होता है और परमानेंट भी हो सकता है कि उसके परमानेंट उसकी कानों की आवाज़ चले जाए या कम हो जाए। नेक्स्ट है students, attempt should be made to minimise noise pollution, और हमें नॉइज़ पॉल्यूशन को कम करने के लिए बहुत ज़्यादा अटैम्प्ट लेने पड़ते हैं। Silencing devices must be installed in aircraft engine, और जितने भी ध्यान रखना, जितने भी एयरक्राफ्ट इंजन होते हैं, जितने भी हवाई जहाज़ होते हैं, उनकी साउंड देखिए फिर भी बहुत आती है, बट उसमें क्या लगाया जाता है, एक डिवाइस लगाया जाता है जिससे नॉइज़ पॉल्यूशन कम करे ऊपर जाके। ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स में भी लगाए जाते हैं ये, वरना कार बहुत ज़्यादा बोलती है। फोर व्हीलर देखा होगा, बैठे होंगे आप तो, उसकी सर्विस होने के बाद ठीक हो जाती है, उसमें अंदर इंटीरियर ही इस टाइप से बनाई जाती है या उसमें डिवाइस लगाए जाते हैं प्रीसियस गाड़ियों में कि उससे नॉइज़ पॉल्यूशन कम से कम हो, मतलब आवाज़ कम से कम हो। Industrial machines and home appliances, home appliances जो हम घर पे यूज़ करते हैं, इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज जो हम कह सकते हैं, उसमें भी नॉइज़ पॉल्यूशन होता है, तो उसके लिए भी हम क्या करते हैं, एक डिवाइस यूज़ करते हैं उन बिजली की, बिजली से चलने वाली चीज़ों के अंदर। Plantation on road side elsewhere can be reduce noise pollution, और सबसे बड़ी चीज़ क्या है, कहीं प्लांटेशन या ज़्यादा ज़्यादा पेड़ जहाँ होते हैं वहाँ नॉइज़ पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा कम रहता है as compare to constructional area. Amplitude देखिए क्या होता है, amplitude the maximum extent of the vibration of vibrating sound from its mean position is known as amplitude. Amplitude देखिए क्या कहलाता है, मैं थोड़ा डायग्राम में बना दूँ ग्राफ में। ये ग्राफ होता है हमारा ये, और यहाँ से मान लीजिए नॉइज़ स्टार्ट हुई और यहाँ तक चले गई और फिर नीचे आ गई, वो कोई बोला इतनी तेज़ बोला यहाँ तक बोला, और मान लीजिए ये इसका पीक पॉइंट है, पीक पॉइंट से नीचे तक की डिस्टेंस जो होती है क्या कहलाता है इसका एम्पलीट्यूड, यानी कि हाइट जिसे हम कहते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, पीक साउंड से लेके फिर नीचे से ग्राउंड लेवल से पीक साउंड तक जितना भी हाइट होती है वो क्या कहलाता है, साउंड की एम्पलीट्यूड कहलाता है, एक तरीके से हाइट। टाइम पीरियड देखिए स्टूडेंट्स क्या होता है, time period one complete and fro movement of the pendulum around its mean position is called oscillation. देखिए पेंडुलम देखा होगा आपने, ये ऐसे घड़ी में लगा लटका रहता है, ये घड़ी हो गई हमारी, ये यहाँ से इधर आता है फिर इसके इधर आता है ये, तो ये क्या होता है, एक कंप्लीट यहाँ से लेके यहाँ तक जो इसने लिया ये और ये फिर आने के बाद ये कंप्लीट हो गया हमारा रिवोल्यूशन, और ये क्या कहलाता है फिर ये एम्पलीट्यूड, सॉरी ऑसिलेशन कहते हैं। वन ऑसिलेशन टाइम पीरियड जो कहलाता है ये वन ऑसिलेशन का टाइम पीरियड कहलाता है। Frequency students, number of vibration made by vibrating body in one second. एक सेकंड में जितनी भी बॉडी वाइब्रेट कर रही है, जितनी तेज वाइब्रेट कर रही है एक सेकंड में, तो उसका क्या कहलाता है वो फ्रीक्वेंसी कहलाती है, कितनी high. It is known as its frequency. The SI unit of, देखिए फ्रीक्वेंसी को कैसे नापते हैं हम, हर्ट्स में। अभी बताया था एच जेड पीछे आई थी क्वांटिटी जो हम पढ़ लेते ऊपर नोट्स, तो उसके नापते हैं। देखिए करेक्टरिस्टिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है इसके, साउंड के क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, क्या क्या खासियत होती हैं। लाउडनेस, साउंड क्या होती है, लाउड होती है, बहुत तेज होती है ये। Sensation produce by the ear with enables to distinguish between a loud and a faint sound. और जब अगर हमारा सेंसेशन ईयर का बढ़िया होगा तो हम उसे सुन, सुन पाएंगे, अदरवाइज साउंड ज़्यादा होगी, ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से ऊपर होगी तो ईयर नहीं सुन पाएगा। Larger the amplitude of vibration louder is the sound produced. और जितना वाइब्रेशन ज़्यादा होगा उतनी साउंड क्या होगी, ज़्यादा होगी, और जितना वाइब्रेशन कम होगा उतनी साउंड कम होगी। It is proportional to the square of the amplitude. और ये प्रोपोर्शनल होता है जैसे जैसे हमारा एम्पलीट्यूड बढ़ता जाता है इसके और वैसी हमारी साउंड बढ़ती जाती है, डबल होती जाती है। जितने एम्पलीट्यूड बढ़ता है उसकी डबल साउंड होती है, स्क्वायर होगी। पिच देखिए क्या होती है, the characteristic of which the distinguish between shrill and shrill sound and soft sound. Shrill मतलब बहुत तेज और सॉफ्ट मतलब जो हम ईयर प्लीजेंट साउंड जिसे हम कह सकते हैं। Higher frequency of vibration higher is the pitch shrinkage. और जितनी हाई फ्रीक्वेंसी वाइब्रेशन होगी उसकी क्या होगी, हायर पिच होगी और श्रिंकनेस भी ज़्यादा होगी उसकी। क्वालिटी क्या होती है देखिए students, characteristics between enables distinguish between musical notes emitted by different musical instrument voice even through they the same pitch and loudness. देखिए क्या होता है, जैसे हम म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट uh, बजा रहे हैं उसकी क्वालिटी हम चेक कर सकते हैं कितना अच्छा बोल रहा है, और हम उसे भी चेक कर सकते हैं uh, जो हमारे स्पीकर होते हैं इस टाइप से, तो ये सब क्वालिटी के बारे में बता सकता है, बता रखा है। Thank you.